कि four comma seven comma nine comma dot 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 dot. अब बताओ इसका फंक्शन क्या होगा, जैसे ये कह लो कि अगली वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो ये लॉजिक आपको लगाना होता है कि four comma seven comma nine तो अगली वैल्यू क्या हो सकती है, ठीक है। ये कहीं ना कहीं लॉजिक लगाना पड़ता है, ठीक है। इसी को सीक्वेंस बोलते हैं, मेथड कुछ भी हो सकता है, ठीक है, तो उसी को सीक्वेंस बोलते हैं। अब देखो ये दो से स्टार्ट हो रही है, पचास तक जा रहा है और चार का इंक्रीमेंट हो रहा है, मतलब चार चार करके बढ़ता है, ठीक है। तो अगर आप इसको प्रिंट करोगे, देखो अगर मैं प्रिंट करूँ ना, एक एक वैल्यू अलग अलग प्रिंट होंगी, ठीक है। टू सिक्स टेन, मतलब पहले इसने यहाँ पे स्टार्ट, ये स्टार्ट होता है यहाँ से और यहाँ पे एंड होता है, ठीक है। स्टार्ट किया टू से, तो पहले इसने फॉर लूप चलाया, तो आई में की कौन सी वैल्यू आएगी, टू, तो इसने क्या किया, टू को प्रिंट कर दिया। फिर अब जब अगली बार लूप चलेगी तो उसमें ये इंक्रीमेंट जो वैल्यू है इंक्रीमेंट कर देगा, यानी आई का वैल्यू क्या था, टू था, तो ये अब क्या कर दिया, फोर कर दिया, तो टू से क्या हो जाएगा, फोर, मतलब सिक्स ऐड कर दिया। फिर जब आई की वैल्यू क्या होगी, उसमें चार ऐड हो जाएंगे, ठीक है, तो टेन हो गया, इस तरह से चलेगा। अगर आप ये इंक्रीमेंट ऑपरेटर हटा दो, आप अगर आप यहाँ से ये हटा दो, ठीक है, अब चलाओ, अगर आप अब चलाओगे ये क्या करेगा, पचास तक प्रिंट कर देगा, यानी उनचास तक, दो से स्टार्ट कर रहा है और कहाँ एक पीछे तक प्रिंट करेगा, उनचास तक प्रिंट कर दिया। लेकिन आपने जब इंक्रीमेंट वैल्यू लगा दी थी तो ये क्या कर रहा था, ये उसका इंक्रीमेंट कर रहा था। अगर आप दस का इंक्रीमेंट चाहो, मान लेते हैं दस का, तो देखो तो क्या करेगा ये, ये बहुत मायने रखता है जब आप कोडिंग करोगे कॉम्पिटिटिव और एक बड़े लेवल पे या कोडिंग राउंड आप कर रहे होंगे तो range बहुत हेल्प करेगा आपको, बहुत बड़े बड़े काम को आसान कर देगा। अब देखो पहले इसने दो प्रिंट किया तो इसने कितना ऐड किया, दस, तो अगला वैल्यू बारह आ गया। फिर उसने क्या किया, फिर दस ऐड किया तो ट्वेल्व ट्वेंटी टू आ गया, फिर थर्टी टू आ गया, फिर फोर्टी टू आ गया, दस इसने फिर ऐड किया, राइट, दस इसने फिर ऐड किया, लेकिन दस ऐड करने के बाद ना बावन हो जा रहा था और बावन इससे बाहर है तो उसने इसको प्रिंट नहीं किया, लूप खत्म हो गई, राइट। आप इस तरह से आप समझो बात को, आप निगेटिव ऑपरेटर भी लगा सकते हो। निगेटिव मतलब अब जैसे यहाँ पे आप माइनस टू लगा दो, माइनस टू लगा दो, ठीक है, माइनस टू लगाओगे ये दो से माइनस वन करेगा तो कितना हो जाएगा, दो से माइनस दो कर देगा तो क्या जीरो हो जाएगा, फिर दो से जीरो से दो कर देगा माइनस दो हो जाएगा, ये एरर आएगा। एरर आपको इसलिए आएगा, एक भी वैल्यू प्रिंट नहीं करेगा क्योंकि यहाँ फिफ्टी है। आप दो से जब माइनस कर रहे हो ना, ये आगे नहीं पीछे जाएगा, समझ में आ रही है बात को? यानी दो में आप मान लो माइनस टू करोगे जीरो होगा, फिर आप माइनस टू करोगे फिर ये माइनस टू हो जाएगा, फिर माइनस फोर हो जाएगा, माइनस सिक्स हो जाएगा, लेकिन ये फिफ्टी के आउट ऑफ range है ना, ये फिफ्टी तो पॉजिटिव दिखाता है, तो आपको निगेटिव वैल्यू देना पड़ेगा। अगर मान लो दो से आपको स्टार्ट करना है और निगेटिव वैल्यू आप दे दो माइनस फिफ्टी, ठीक है, अब लगाओ, अब ये माइनस दो से रन करेगा, मतलब माइनस दो से पीछे होता जाएगा, ठीक है। अब आप इसको रन कराओगे ठीक है। अब जब इसको आप रन कराओगे, ये देखो माइनस दो, पहले दो प्रिंट किया, फिर इसने क्या किया, उसमें माइनस दो लगा दिया, तो फिर अब जीरो हो गए, दो में से जीरो चले जाएंगे। फिर उसने जीरो में से क्या किया, माइनस दो कर दिया तो माइनस दो हो गए। फिर माइनस दो में से क्या किया, माइनस दो कर दिए तो माइनस चार हो गए। फिर माइनस चार में से माइनस दो किया उसने, माइनस सिक्स हो गए। इसी तरह से माइनस फोर्टी एट तक चलता रहा, क्योंकि इसके बाद फिर इसने माइनस दो किया तो ये माइनस फिफ्टी से बाहर हो जाएंगे, एक तो एक वैल्यू कम तक आएगी। ये चीज समझ में आई आप सबको? हम्म, समझ में आ रही है? मैं और एक, एक और एग्जांपल से समझा रहा हूँ। जैसे आप एक से सौ तक तो देख लिया आपने कैसे प्रिंट करते हैं, सौ से एक तक कैसे प्रिंट करेंगे, इसीलिए निगेटिव वैल्यू का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे मान लो एक से आप सौ तक तो आपको प्रिंट करने हो वैल्यू, ठीक है, एक से पचासी प्रिंट कर लो, ठीक है, एक से पचास तक की वैल्यू आपको प्रिंट करने हो, ठीक है। ये देखो ये एक से पचास तक की वैल्यू प्रिंट कर दिया, यानी फोर्टी नाइन तक, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि पचास से एक तक की वैल्यू प्रिंट हो, ठीक है, आप चाहते हो पचास से एक तक की वैल्यू प्रिंट हो, तो यहाँ पचास लगा दो और यहाँ पर एक लगा दो, ठीक है। अभी ये फिलहाल एरर देगा, अभी ये एरर देगा, अब एरर नहीं मतलब कुछ नहीं चलेगा, ये एक भी प्रिंट नहीं, क्योंकि पचास से स्टार्ट करेगा और एक तक जाएगा, ये तो बेवकूफ़ी हो गई ना, ठीक है। लेकिन आप यहाँ पे माइनस वन लगा दो, क्योंकि पचास से एक जाने का मतलब हुआ कि एक एक माइनस होना, एक से पचास जाने का मतलब एक एक प्लस होना, और पचास से एक जाना मतलब एक एक माइनस हो जाना, ठीक है। तो पचास से जब एक माइनस होगा तो फोर्टी नाइन होगा, फिर इस तरह से चलेगा। अब देखो पचास से जब हमने चलाया, पहले पचास प्रिंट किया, फिर इसने देखा यहाँ पे इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट लगा हुआ है, यानी कि ये डिक्रीमेंट है ना, माइनस है तो डिक्रीट करेगा, तो पचास से एक माइनस कर दिया, फोर्टी नाइन हो गया, फिर फोर्टी एट हो गया, फोर्टी सेवन हो गया, फोर्टी सिक्स, ये ऐसा तो दो तक आ गया, ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ एक तक चलाया था। यहाँ तक समझ में आप सब कर रहे हो अपने साथ साथ आईडीएलई पर? ओके, कोई डाउट एनीवन किसी को? range कैसे सीक्वेंस प्रिंट करते हैं range के अंदर, ये तो आपको पता चल गया, ठीक है। आप ये आप इसको किसी वेरिएबल में इनिशियलाइज भी कर सकते हो। लेट्स से ए है, ए इक्वल टू, अगर आप चाहते हो ए के अंदर range हो, ये कहाँ से कहाँ तक, एक से लेके पचास तक की वैल्यू, ठीक है, और इसको कर दो, ए के अंदर range आ गई। देखो अगर range, अगर आप इसका टाइप चेक करना चाहो ए की, ये बताएगा range, range डेटा टाइप का है, ठीक है, और इसके अंदर वैल्यू कहाँ से है, वन से लेकर के पचास तक, वन से पचास तक की वैल्यू है, ठीक है। अगर आप इसमें ये लगा दो, आप अगर इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट लगा सकते हो, ठीक है। अब देखो ये ये भी बता रहा है कि अब आपने क्या किया है, एक एक ए के अंदर एक से स्टार्ट हो रही है वैल्यू और फिफ्टी तक जा रही है, राइट, लेकिन पाँच पाँच का ऑर्डर है उसमें बीच में, पाँच पाँच का गैपिंग हो रहा है, ये भी आपको बता रहा है।
और इसको आप ऐसे प्रिंट नहीं कर सकते, तो प्रिंट करने के लिए फॉर लूप आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि ये ना ए के अंदर स्टोर हो जाता है, ठीक है। एक range है तो range आप ऐसे देख नहीं सकते। अब क्योंकि जब एक से लेकर के पचास तक का है, ये सौ तक का होगा, दो सौ तक का होगा, हजार, दो हजार, बीस हजार होगा, तो आप उसमें रैंडम किसी वैल्यू का यूज नहीं कर सकते, ठीक है। जैसे अभी आप देखोगे ए के अंदर एक से पचास तक की वैल्यू है, पाँच पाँच के डिस्टेंस में, ठीक है। लेकिन आप उसमें किसी चाहोगे एक वैल्यू इंडेक्स, इंडेक्स आपने देखा था ना, जैसे लिस्ट में कैसे आ, ऐसे करते थे, अगर किसी कोई वैल्यू चाहिए तो ऐसे दो डाल देते थे कि दो नंबर की वैल्यू दे, दे, दे देता था। अभी हालांकि हमने कोई लिस्ट नहीं बनाया है इसलिए आ रही, तो जैसे लिस्ट बनाते थे ना, जैसे मैं बता रहा हूँ, आप ऐसे करते थे। फिर अगर आपको दो नंबर की वैल्यू चाहिए तो ऐसे कर देते थे और दो नंबर पे थ्री है ये आपको प्रिंट कर देता था। लेकिन range में ऐसा नहीं होता है क्योंकि ये सीक्वेंस होता है ना, तो आप इसमें रेंडमली कहीं से चूज नहीं कर सकते। जैसे ए देखो, ए एक range है, आप चाहोगे ए के अंदर से चौथे नंबर की वैल्यू आ जाए तो एक सेकेंड, हाँ आप वैल्यू का इटरेट कर सकते हो, यूज कर सकते हो चौथे नंबर पे क्या है, ठीक है। और आई इन ए, ठीक है। अब देखो, अब हाँ, आप अगर आपको इस range में जो इस range के अंदर जो वैल्यू थी एक से लेकर के फिफ्टी तक और पाँच पाँच का गैप था, तो वैल्यू थी वन सिक्स इलेवन, और आप इसमें से चाहते हो कि आप चौथे नंबर की कोई वैल्यू चाहिए, वो आप इस्तेमाल तो कर सकते हो, लेकिन आप उसके अंदर पेस्ट नहीं कर सकते कोई वैल्यू, ठीक है। जैसे लिस्ट आपने देखा कि ये एक लिस्ट है और आपके आप इसके अंदर क्या करते थे कि जो आप आपने देखा नाम नाम का लिस्ट था, स्ट्रिंग था, आप किसी की वैल्यू को चेंज करते थे, ठीक है। जैसे दो के जगह पे आप चाहते थे आठ हो जाए, तो आप ऐसे करते थे लिस्ट और वन के जगह पे जो वैल्यू है उसकी वैल्यू एट हो जाए, ठीक है। और जब आप लिस्ट प्रिंट करते थे, ये देख रहे हो आप यहाँ जो टू था अब वो एट हो चुका है। ये चीज range में आप नहीं कर सकते, ठीक है। क्यों? क्योंकि range ना सीक्वेंस के लिए बनाया गया है। मान लेते हैं आपके पास एक सीक्वेंस है, मतलब एक है, दो है, तीन है, चार है, पाँच है, छः है, सात है, आठ है, डॉट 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 फिफ्टी तक के बच्चे हैं, फिफ्टी रोल नंबर के। अगर कोई चाहेगा कि इस चार को हम अंठानवे कर दें, ये तो खराब ही है ना, ये तो सीक्वेंस खराब हो जाएगा। तो range तो सीक्वेंस को ही बताता है, ठीक है। अगर कोई चाहेगा जो सिक्स सेवन नंबर के बच्चे हैं ना उसका रोल नंबर एटी एट हो जाए, ये तो गलत है, ठीक है, ये सीक्वेंस को खराब कर देता है, ठीक है। इसलिए इसमें आप नहीं प्रिंट डाल सकते। जैसे मान लेते हैं ए आपका range है ना एक से पचास तक, अगर आप चाहते हो कि ए इसमें जो पांचवें नंबर की वैल्यू है उसका वैल्यू छप्पन हो जाए, एरर दे देगा, क्योंकि आप range या सीक्वेंस में अलग से कोई वैल्यू को डाल नहीं सकते, ठीक है। आई होप आपको यहाँ तक क्लियर है, क्लियर है? ओके। तो अब मैं बता रहा था कि मैं set, set क्या होता है, एनीवन?
Set of collections, okay let's check set क्या होता है। मैं मैथ की बात कर रहा हूँ, what is set in math, ठीक है। Set in mathematics and logic any collection of objects elements, right, which may be mathematical. Like mathematical में या तो नंबर होगा या फंक्शन होगा, कुछ भी होगा, लेकिन एक set मतलब नंबर ऑफ कलेक्शन का मतलब ये हुआ कि बहुत सारा डेटा जब एक साथ हम इकट्ठा करें तो ये नंबर ऑफ कलेक्शन होते हैं, ठीक है, उसे ही set कहते हैं, राइट। तो set का मतलब वही होता है, मैं बता रहा हूँ कि जैसे आपने देखा लिस्ट, लिस्ट देखा, लिस्ट एक डेटा टाइप था। जब इंटीजर का यूज करते थे, इंटीजर का यूज हम कब करते थे, इंटीजर का यूज हम तब करते थे जब अपने एक किसी एक वेरिएबल के अंदर एक ही वैल्यू डालने होते थे, ठीक है। फिर फ्लोट का इस्तेमाल हम तब करते थे जब किसी किसी वेरिएबल के अंदर एक ही वैल्यू डालना होता था, ठीक है। आप दो कॉमा डाल के दो तीन नहीं डाल सकते, ये आपने देखा। स्ट्रिंग भी इस्तेमाल तभी करते थे जब एक ही स्ट्रिंग डालना होता था। फिर आपने देखा इसके प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमने लिस्ट देखा, जो एरे को और सारी चीज़ों को एक साथ इकट्ठा करके हमने एक लिस्ट देखा। इसमें क्या करते थे, बहुत सारे वैल्यूज को एक साथ इकट्ठा कर लेते थे, नो नो मैटर वो फ्लोट वाली होती थी या वो इंटीजर वाला होता था या फिर स्ट्रिंग, कैसा भी वैल्यू होता था, वो हर डेटा टाइप को स्टोर कर लेता था। फिर हमने टपल देखा, टपल भी कुछ वैसा ही था, बस ये था कि लिस्ट के अंदर हम चेंज कर सकते थे, अपडेट कर सकते थे, डिलीट कर सकते थे, बस टपल के अंदर वो फंक्शनलिटी नहीं थी। उसका भी एक आपने रीजन देखा, पासवर्ड जैसी चीज़ों को हम अगर स्टोर करते हैं तो उसमें टपल का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और हाँ, उसमें आप यूज नहीं कर सकते, लेकिन आपको कहीं ना कहीं वो होगा ना कि सर अगर टपल का इस्तेमाल नहीं करते हैं, टपल का इस्तेमाल में, टपल में अगर पासवर्ड रखते हैं तो उसका इस्तेमाल कैसे करते हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं ये क्यूरियोसिटी होगा, तो ये भी मैं बता दूं। जैसे मान लेते एक टपल है, लिस्ट है आपके, टपल है, जैसे टपल इक्वल टू आपने यूज किया है टपल वन टू थ्री फोर ऐसा कुछ है, ठीक है। अब आप इसमें तो सिर्फ देख सकते हो, इसका यूज कर सकते हो, ठीक है, आप इसमें अपडेट तो नहीं कर सकते ना, तो कोई लॉजिक बताएंगे इसको अपडेट कैसे करेंगे अगर हमें करना हो तो। मान लेते हैं पासवर्ड वासवर्ड बहुत कुछ है इसके अंदर, टपल के अंदर, फिर भी अपडेट करना हो, लॉजिक लगा सकते हो आप लोग, कैसे कर सकते हैं, सोचो सोचो। जैसे ये आपने टपल है ना, ये देखा टपल के अंदर वन टू थ्री फोर है, राइट। तो हम चाहते हैं ये तो अपडेट नहीं कर सकती है, तो आपको ही पता है टी डॉट अपेंड करेंगे एरर देगा। एरर क्यों देगा, क्योंकि टपल के अंदर ये चीज संभव नहीं है, आप अपडेट नहीं कर सकते। फिर भी लॉजिक लगा सकते हो आप कैसे हम अपडेट करें।
एक्सटेंड भी सपोर्ट नहीं करेगा ना, ये तो अपडेट होता ही नहीं है टपल, ये तो सिक्योर है ना, एरर आएगा। एक्सटेंड तो Python लिस्ट में काम करता है, ये टपल में क्या करेंगे, तो सिक्योर अपडेट नहीं होने देता है, आप यूज नहीं कर सक-, यूज कर सकते हो, देख सकते हो, बस अपडेट नहीं कर सकते, डिलीट नहीं कर सकते, कैसे करेंगे? लॉजिक इसको ही बोलते हैं। आप कल को किसी बड़े कॉम्पिटिटिव लेवल के एग्जाम में या फिर, अ, कोडिंग राउंड में बैठोगे तो ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा कि एक मान लीजिए टपल, क्वेश्चन तो बहुत बुरा रहेगा, उसमें एक छोटा सा ये मुद्दा आ जाएगा, एक टपल है यार, इसको कैसे आप, अ, रिमूव करें या कैसे इसमें, अ, डेटा को क्या करें। तो मैं बताता हूँ, जैसे आपने देखा ए इक्वल टू थर्टीन था, ये इंटीजर था, इसको हम फ्लोट में कैसे कन्वर्ट करते थे, फ्लोट में ए डाल देते थे, अब ये क्या बन जाता था, पॉइंट जीरो, मतलब ये फ्लोट में कन्वर्ट हो गया। अगर स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना था तो स्ट्रिंग के अंदर ए डाल देते थे, ये क्या हुआ, स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो गया। एग्जैक्टली, ठीक है। आप इसको, हाँ, आप क्या करो, टी नाम का टपल था ना, T equal to L I S T list और ब्रैकेट में, अ, टी डाल दो, क्योंकि टी क्या है, टपल है, और इंटर कर दो। अब टी को प्रिंट करो, ये क्या बन गया, लिस्ट बन गया। डेटा सब कुछ सेम टू सेम है, अब लिए लिस्ट बन गया। अब तो आपको पता है ना, आप इसमें कुछ भी कर सकते हो, टी डॉट अपेंड, अपेंड करो और इसमें क्या डाल दो आप, अ, नाइन डाल दो, ठीक है। अब ये टी को प्रिंट करो, क्या बन गया, वन टू थ्री फोर, अब नाइन भी आ गया। अब चाहे मल्टीपल कुछ भी डाल दो इसके अंदर, ठीक है, एग्जैक्टली। फिर आप क्या करो, T equal to T T U P L E tuple और ब्रैकेट में टी डाल दो, ठीक है। अब देखो, अब टी को प्रिंट करो, अब ये टपल टी में फिर टी जो था वो टपल में वापस कन्वर्ट हो गया। तो आप लॉजिक लगा दोगे कैसे, ऐसे देखो, मान लेते हैं आपके पास एक कोड है, ठीक है, उसमें, अ, लिस्ट है, अ, आप वो भी range लगा रहे हो। मान लेते हैं आपने एक लिस्ट बनाया, एक खाली लिस्ट बनाया, ठीक है, for I in range, range बहुत पावर, पावरफुल है, ठीक है, इसको कभी मत भूलिएगा। वन से, आ, ले रहे हैं कहाँ तक, फिफ्टीन तक, ठीक है। ये आई के अंदर आएगा, हम क्या कर रहे हैं, लिस्ट के अंदर अपेंड कर रहे हैं, ठीक है। लिस्ट के अंदर, टपल के अंदर आप अपेंड नहीं कर सकते, लेकिन लिस्ट के अंदर आप अपेंड कर सकते हो, ठीक है। आप किए जा रहे हो, बार बार चला दिए लूप, अब लिस्ट के अंदर ये अपेंड हो गया। अब यहाँ करते हैं प्रिंट लिस्ट, लिस्ट प्रिंट किया, लिस्ट प्रिंट करेगा। फिर एक कोड लिखते हैं, अब क्या करेंगे, उस लिस्ट को लिस्ट इक्वल टू टपल में कन्वर्ट कर देते हैं, क्योंकि अब तो आप टपल में कन्वर्ट कर रहे हो ना, तो टपल के अंदर लिस्ट को हमने क्या किया, कन्वर्ट कर दिया। अब लिस्ट क्या हो गया, टपल हो गया। अब क्या करते हैं, अब इसका यूज तो आप अपेंड नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं कर सकते। अब इसमें कैसे चेंज करोगे, यहाँ के बाद, यहाँ के बाद आप चेंज नहीं कर सकते ना, तो प्रिंट करो लिस्ट को, ये लिस्ट नहीं रहा, अब ये टपल बन गया है, ठीक है, डेटा सेम ही है। अब इसमें आप अपेंड कर सकते हो, तो क्या करते हैं, लिस्ट डॉट अपेंड, ठीक है। अब क्या अपेंड कर रहे हैं, ये तो पंद्रह तक की वैल्यू हम ले रहे हैं ना, तो चलो अपेंड करते हैं क्या, ट्वेंटी, ठीक है। अब फिर से वापस अपेंड कर दिया, अब ये तो लिस्ट है, ठीक है, अपेंड नहीं कर सकते यहाँ पे क्योंकि वापस आपको लिस्ट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे हमने क्या किया, टपल में कन्वर्ट किया था, अब वापस आपको क्या करना पड़ेगा, लिस्ट में कन्वर्ट करेगा, लिस्ट इक्वल टू लिस्ट। ये आपको प्रैक्टिस से आपको भी आने लगेगा, ठीक है, बस आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। अब यहाँ पे लिस्ट जो है वापस लिस्ट से कन्वर्ट हो गया, अब ये अपेंड होने को भी तैयार है। और फिर से अगर प्रिंट करें लिस्ट, ठीक है, और चलाते हैं इसको, मैं बताता हूँ इस तक कौन आ रहे हैं, कहाँ पर, यहाँ पर। हाँ तो आपकी मर्जी ना, मैंने तो लिस्ट प्रिंट किया, फिर आप टपल में चेंज करो या किसी चीज़ में चेंज करो। मैं तो बस डेमो के लिए दिखा रहा हूँ कि पहले जो हमने लिस्ट बनाया था range function की मदद से वन से फोर्टीन तक लूप चला, यहाँ तक समझ में आया, वन से फोर्टीन तक चला। फिर हमने क्या किया, अगले फंक्शन में हमने क्या किया, लिस्ट को टपल में कन्वर्ट कर दिया, तो अब वो लिस्ट क्या है, टपल में कन्वर्ट हो गया। फिर अगले फंक्शन में हमने क्या किया, फिर उसी लिस्ट को हमने, अब क्योंकि टपल है तो आप इसमें कोई चेंज नहीं कर सकते इस इस वाले में, फिर हमने क्या किया, उसको फिर से वापस लिस्ट में कन्वर्ट किया, फिर उसमें अपेंड हमने ट्वेंटी किया। अब ये देखो यहाँ तक सिर्फ फोर्टीन तक ही था, फिर हमने जब लिस्ट में कन्वर्ट किया फिर उसमें हमने ट्वेंटी ऐड किया, उसके बाद हमने यहाँ ट्वेंटी ऐड किया, उसके बाद हमने फिर वापस लिस्ट को प्रिंट कर दिया। फिर चाहे तो हम इसके बाद फिर से इसको टपल में कन्वर्ट कर सकते हैं वापस। एक ही मेथड है आपको उसको उसमें अपडेट करने का, ठीक है। अब अगर प्रिंट करेंगे तो वापस देखो ये वापस क्या होगा, टपल में कन्वर्ट हो गया। ये लिस्ट था, ये टपल था। range function अच्छे से अब समझ में आया? हाँ, तो हम लोग set की बात कर रहे थे, आपने देखा कि लिस्ट में यहाँ बहुत सारे डेटा आपको चाहिए होता था, तो आपने लिस्ट का इस्तेमाल किया, अपने फ्लोट छोड़ दिए, इंटीजर छोड़ दिया, स्ट्रिंग छोड़ दिया, आप क्या क्या यूज किया, लिस्ट, क्योंकि आपको मल्टीपल डेटा चाहिए था। तो लिस्ट में आपने देखा कि आप बहुत तरह के डेटा आपने स्टोर कर रहे थे आप, उसके बाद आपने टपल यूज किया क्योंकि डेटा को सिक्योर भी तो करना था, ठीक है। एक जगह पर लिस्ट इस्तेमाल कर लेंगे, जब हमें नाम चाहिए, उसका एड्रेस चाहिए, उसके घर का पता चाहिए, उसके फादर्स नेम, उसके मदर्स नेम चाहिए, क्योंकि ये तो आ, आ, चलो ठीक है ले लिया हमने, लेकिन उसका पासवर्ड चाहिए तो उसको तो हम लिस्ट में नहीं लेंगे ना, उसको तो टपल फॉर्मेट में लेंगे। फिर उसका चाहे हमने बाद में हम लिस्ट बना के उसको कन्वर्ट कर लेंगे, यूज कर लेंगे, लेकिन पहले सिक्योरिटी चाहिए। जैसे आप वेबसाइट पे किसी से फॉर्म फिल करवा रहे हो, राइट, तो उसके बाद जब उसने फॉर्म फिल किया तो जब तक फॉर्म फिल करके सबमिट का बटन दबाएगा वो, तो वो जो डेटा आपके बैकएंड या फिर आपके डेटाबेस में आएगा तब तक तो सिक्योर होना चाहिए, वरना हैकर क्या करेगा, बीच में ही कुछ जैम, जैम, जैमर लगा देगा या बीच में कोई नेटवर्क को ट्रैफिक चेंज कर देगा नेटवर्क का।
तो वो तो चला जाएगा उसके पास। लेकिन अगर ये टपल के फॉर्मेट में रहता है ना तो ये सिक्योर रहता है, वो यूज़ ही नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो तो फ़ंक्शन बनाने में टाइम लग जाएगा, तब तक डेटा आपके पास आ जाएगा, राइट। इसलिए हम क्या करते हैं, टपल करते थे, ठीक है। लेकिन आपने देखा, मैंने कहा आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है, जो चीज़ का हमें ज़रूरत पड़ता है उसके बाद ही उसका आविष्कार होता है। हमने देखा जब पैदल चलने में पैर दर्द कर रहे थे तभी हमने साइकिल की आविष्कार करी। उसके बाद जब देखा साइकिल में बहुत ज़्यादा पैर दर्द करते थे चलाने में, फिर बाइक का आविष्कार हुआ। देखा बाइक में भी यार बैठे रहते हैं, हाथ से ऐसे चलाते हैं, कार का आविष्कार हुआ। इसी तरह से हवाई जहाज़ का आविष्कार, तो इस तरह से होता था। तो हमने देखा कि चलो यार लिस्ट में तो मल्टीपल डेटा ले ही सकते थे, टपल में भी उसी तरह से ले सकते थे, पर यार अगर हमें लिस्ट में डेटा डेटा चाहिए, लेकिन एक डेटा एक ही बार आना चाहिए, ठीक है। मान ले मान लो अगर आप नेम ले रहे हो, ठीक है, नेम ले रहे हो तो आप लिस्ट में लोगे, क्योंकि लिस्ट में मल्टीपल आदमी का नाम हो सकता है एक जैसा हो, ठीक है। मान लो किसी का नाम है राहुल, ठीक है, और फिर किसी का नाम है रवि, किसी का नाम है रवि, ठीक है, और किसी का नाम फिर से राहुल भी तो हो सकता है, क्लास में दो राहुल नहीं हो सकते क्या? दो राहुल हो सकता है, ठीक है। ये तो लिस्ट तो सपोर्ट कर ही लेगा, लिस्ट तो ले लेगा, लेकिन भैया कोई ऐसा भी डेटा टाइप होना चाहिए ना जिसमें एक बार में एक वैल्यू एक ही बार आए, दोबारा ना आए, राइट। देखिए ये देखो, अगर हम इंस्टाग्राम की बात करें तो राहुल ने भी इंस्टाग्राम आईडी बनाया, रवि ने भी बनाया, फिर से एक राहुल ने बनाया, ठीक है, और फिर एक मोना ने बनाया, ठीक है, फिर एक आ, मोना एक और है, ठीक है, एक मोना ने बनाया, फिर एक लेट्स से राधा ने बनाया, ठीक है, और फिर एक रवि ने बनाया, ठीक है। अब देखो रवि नाम के जो आदमी है वो तीन है, एक यहाँ है, दो है सॉरी, एक यहाँ है, राधा एक है, मोना दो है और राहुल भी दो है। ये तो ज़ाहिर सी बात है एक क्लास में इतने तो संभव है, पॉसिबल है, और भी ज़्यादा पॉसिबल है, कभी कभी चार चार रहते हैं एक एक नाम के, ठीक है। चलो ये तो नाम वाला चीज़ जो है हमने लिस्ट में ले लिया। अब भैया इसके हमें पासवर्ड लेने हैं, चलो पासवर्ड भी हम क्या करते हैं, पासवर्ड भी क्या करते हैं, टपल में ले लेते हैं, सिक्योर रहेगा थोड़ा सा। तो मान लेते हैं राहुल का पासवर्ड क्या था, Rahul S the rate one two three, ठीक है, ये राहुल का पासवर्ड था। रवि का पासवर्ड था R S the rate two, ऐसा कुछ था, ठीक है। फिर से जो राहुल का पासवर्ड है ये ज़रूरी नहीं कि वो सेम ही रहे या अलग भी हो सकता है या सेम भी हो सकता है। इस राहुल के का जो दिमाग में क्या चल रहा है ये राहुल तो नहीं जान सकता ना, तो ये हो सकता है सेम ही पासवर्ड रहे, ठीक है। चलो पासवर्ड या तो सेम रख लिया या अलग रख लिया, आर एच फोर, ठीक है, ऐसा रख लिया। फिर मोना ने भी क्या किया, कुछ छोटा सा पासवर्ड तैयार किया। फिर राधा ने भी क्या किया, छोटा सा पासवर्ड तैयार किया, और उसके बाद फिर रवि ने भी क्या, कोई छोटा सा पासवर्ड तैयार कर दिया, ठीक है। लेकिन ये अब टपल के फॉर्मेट में है, ये ऐसा क्यों है, अच्छा ओके, तो हाँ ये क्या हुआ, ये लिस्ट में सबका नाम था और हमने क्या किया, सबके पासवर्ड भी एक टपल में ले लिया। अब ये सिक्योर है, इसको अपडेट नहीं कर सकते, चेंज नहीं कर सकते। अब आपने क्या किया, सबकी इंस्टाग्राम की जो यूजर आईडी होती है अब आपने वो लेना स्टार्ट किया। अब बताओ यूजर आईडी जब लोगे तो हो सकता है इसका यूजर, इसका जो यूजर आईडी होगा वो इसका भी यूजर आईडी तो नहीं हो सकता, ठीक है। आप कैसे एरर दोगे, जब इंस्टाग्राम पे आपने नया आईडी बनाया तो वो एरर आ रहा था ना कि this name is taken. Instagram पे जब बनाओगे ना न्यू आईडी, तो अगर वो पहले से बना हुआ है तो वो ऐसा बता, ऐसा एरर देगा, दिस नेम इज टेकन, ठीक है, यह नाम लिया जा चुका है पहले से। तो आपका आईडी में फिर आप क्या करते हो, जैसे राधा नाम की आईडी बनानी हो तो राधा, फिर आप लगा देते हो अंडरस्कोर अंडरस्कोर लगा देते हो, सिक्स फाइव ऐसा कुछ लगा देते हो, या अपने मोबाइल नंबर का लास्ट डिजिट लगा देते हो, ठीक है, ऐसा करते हो क्योंकि ये यूनिक होती है। तो अगर आप लिस्ट में राहुल ने क्या किया, राहुल नाम से आईडी बनाया, ठीक है, समझो बात को, राहुल ने क्या किया, राहुल नाम से आईडी बनाया। चलो मैं ऐसा इंटर कर देता हूँ, थोड़ा दूरियाँ बना देता हूँ, ठीक है। राहुल ने क्या किया, राहुल नाम से आईडी बनाया कि राहुल कुमार नाम से बनाया। अब अगला है रवि, तो चलो क्या किया Ravi, R A V I Ravi ji नाम से एक आईडी बना लिया, ठीक है। अगला है राहुल, फिर से तो देखो जाहिर सी बात है जब राहुल कुमार, ये भी राहुल है, ये भी राहुल है, इंस्टाग्राम के लिए या किसी भी यूजर सोशल मीडिया के लिए तो जितना वैल्यू वो इस राहुल का करेगा उतना ही वैल्यू वो इस राहुल का भी करेगा। तो ये भी राहुल कुमार चाहेगा कि भैया हमें भी है राहुल कुमार नाम से ही आईडी चाहिए, ठीक है, हमें भी राहुल कुमार नाम से आईडी चाहिए। मोना है, मोना का भी आईडी एम ओ एन ए से है, और ये अगला जो मोना है ये भी बोल रही है नहीं हमें भी एम ओ एन ए से चाहिए, हमें ये वन टू थ्री फोर नहीं लगाना है, ठीक है। जाहिर सी बात है पहले यही कहेंगी ये लोग, ठीक है। तो अब, अब अगर इसने अगर ऐसा आईडी बनाया और अगर लिस्ट में रखे तो लिस्ट तो सपोर्ट कर लेगा, लिस्ट तो लिस्ट के अंदर एक से ज्यादा वैल्यू एक जैसा आता है ना, आपने यहाँ देखा था। अगर हमें लिस्ट बनाना हो A equal to one comma two comma three comma three comma three, कितने बार भी आप थ्री डालो लिस्ट सपोर्ट कर लेगा। देख रहे हो लिस्ट के अंदर चार बार थ्री आया, पांच बार, तो भी लिस्ट सपोर्ट कर रहा है, ठीक है। अब तो अब तो आपको पता चल गया कि अब यूजर आईडी जैसे चीजों को, वैल्यू को हम लिस्ट के अंदर नहीं रख सकते। क्यों? क्योंकि इसमें अगर एक जैसा चीज दो बार आ जाए तो भी ये सपोर्ट कर लेता है, ठीक है। ये ऐसा डेटा टाइप है कि राहुल कुमार अगर यहाँ आया और ये इस राहुल ने भी राहुल कुमार नाम से ही बनाया तो भी ये लिस्ट सपोर्ट कर लेगा उसको। इसके लिए कुछ तो व्यवस्था होना चाहिए ना, जो ये राहुल कुमार पहले से अगर बन चुका है तो इस राहुल कुमार को एरर आ जाए कि भैया राहुल कुमार नाम से पहले बन चुका है, ठीक है, आप कुछ और बनाओ, तो ये क्या करेगा, राहुल कुमार वन लेगा, ये मोना को एरर आएगा कि मोना नाम से बन चुका, पहला तो बन जाएगा, इस मोना को एरर आएगा, या फिर जो पहले आएगा उसका तो बन जाएगा। ये मोना को बोला जाएगा कि भैया जा जो भी हो मैडम आपका तो पहले बन चुका है, आप दूसरा कुछ ट्राई करो। तो मोना क्या करेगी, अंडरस्कोर लगा देगी, तो बोले हाँ अब ठीक है। फिर अगली कोई मोना आएगी दो साल बाद, एक साल बाद, तो फिर उसको बोला जाएगा कि आप मोना इस्तेमाल नहीं कर सकते, अंडरस्कोर भी नहीं कर सकते। तो वो मोना क्या करेगी, या तो अंडरस्कोर बाद वन टू थ्री कुछ इस्तेमाल करेगी, या वो मोना अंडरस्कोर कुमारी इस्तेमाल करेगी। तो अब देखो ये चीज लिस्ट में तो संभव है नहीं। क्यों नहीं संभव है? क्योंकि लिस्ट में डबल ट्रिपल एक चीज को कई बार डालो वो भी सपोर्ट कर लेती है। इसलिए भाई साहब हमने क्या बनाया, Python वाले भैया ने set, क्या बनाया, set. आपको पता है set भी कलेक्शन, ये आ, क्या कहते हैं, मेंबर का कलेक्शन होता है, ठीक है, बहुत सारी चीजों का कलेक्शन जो है set कहलाता है, उसके अंदर कैसा कैसा भी हो सकता है। तो ये set भाई साहब है ना, ये चीजों को एक बार एंट्री तो देगा, ग्रुप बना देगा, लेकिन वो दोबारा नहीं आने देगा। मतलब set के अंदर, set को कैसे लिखते हैं आपको पता है ना, ऐसे लिखते हैं करली ब्रैकेट्स के अंदर, याद रखना आप, टपल को स्मॉल ब्रैकेट, set को करली ब्रैकेट्स और लिस्ट को बिग ब्रैकेट, ठीक है। अब जो set के अंदर वैल्यू आएगी, मान लेते हैं set के अंदर राहुल ने अपना पासवर्ड डाला, हम क्या कर रहे हैं, set में रख रहे हैं उसको, ठीक है। जब set में रख रहे हैं तो राहुल का पासवर्ड है R A H U, sorry password नहीं, राहुल का यूजर आईडी है, यूजर आईडी है राहुल आ, कुमार, ठीक है, राहुल कुमार है उसका यूजर आईडी, राहुल कुमार। अब जैसे ही आ, जो रवि का यूजर आईडी है वो है रवि। आप बात को समझना, प्रैक्टिकल इसका और भी मस्त है, रवि। अब फिर से राहुल जब अपना आईडी बनाने गया तो वो बनाया कैसा आईडी, ये फिर से वो तो चाहेगा ना राहुल कुमार नाम से बने, ठीक है, तो बनाया। अब इसको ये एरर आ जाएगा, भैया आप राहुल कुमार नाम से नहीं बना सकते, क्योंकि इस set के अंदर ये जो set डेटा टाइप है इसके अंदर एक वैल्यू एक ही बार आएगी, दोबारा नहीं आएगी। अब इसे समझ गया, इसका मतलब एक कोई जो है बंदा हमारा आईडी हमारे नाम से बना चुका है, इसके अंदर क्या करेगा ये राहुल फोर डाल देगा, हाँ अब ठीक है। चलो इसका प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट भी देखते हैं, आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब set की बात कर रहे थे ना, आप लोग भी करना साथ से, बहुत इंपॉर्टेंट है set. Set इक्वल टू, आपने वैसे पढ़ा भी है इलेवन ट्वेल्थ में, टेंथ में भी पढ़ा होगा। set को डिफाइन ऐसे करते हैं करली ब्रेसेस से। अगर अब इसकी टाइप चेक करो, डिक्ट, अरे अरे हाँ, set को आप खाली भी नहीं रख सकते, ये भी याद रखना आप, set को आप खाली नहीं नहीं रख सकते, set के अंदर कुछ ना कुछ वैल्यू आना चाहिए, ठीक है। जैसे मान लेते हैं एस इक्वल टू कोई set बना रहे हैं और उसकी वैल्यू रखना है one comma two comma three, ठीक है। अब ये set है, देखो one comma two comma three, अब ये set है, इसकी अगर टाइप चेक करो ये भी याद रखना set खाली नहीं रह सकता। और इसकी टाइप चेक करो तो ये क्या बता रहा है, set, ये set टाइप का है, खाली नहीं रहेगा, कुछ ना कुछ तो आना चाहिए इसके अंदर, चाहे एक ही वैल्यू क्यों ना क्यों ना आए। तो ये आपने देखा set कैसे क्रिएट करते हैं। आप ये भी देखो set के अंदर आप अलग अलग डेटा टाइप इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे वन इस्तेमाल कर लो, टू कर लो, थ्री कर लो, फोर कर लो, फाइव कर लो, फिर आप सेवन पॉइंट एट कर लो, नाइन पॉइंट नाइन कर लो, seven point eight comma nine point nine कर लो, कुछ भी कर लो। फिर आप स्ट्रिंग कर लो, हेलो, फिर आप हाई लिख लो, सॉरी गलती से इंटर दबा दिया, ठीक है, हाई कर लो। फिर आप करली ब्रेसेस से एंड कर दो, मतलब खत्म करने के लिए करली ब्रेसेस फिर वापस इस्तेमाल करोगे ना आप, चाहे तो फिर से इसमें एट एट तो है, निन्यानवे लगा दो, कुछ लगा दो। अब ये कर दिया, अब एस को प्रिंट करो, क्या प्रिंट किया, one two three four five nine, इसमें जो भी था ninety nine, seven point eight, nine point nine, hi hello, ठीक है, प्रिंट कर दिया इसने। अब देखो ये देखो आपने set बिल्कुल लिस्ट के तरह है, ठीक है, लिस्ट के तरह है, लेकिन अगर आप देखो इसमें आप मल्टी वो ऐसी उस टाइप की वैल्यू डालो जो दो बार आए, ठीक है। मान लेते आपने वन डाला, टू डाला, थ्री डाला, फोर डाला, और आप टू फिर से डाल दो, टू फिर डाल दो, रन तो कर गया, लेकिन इसमें देखोगे टू एक ही बार प्रिंट होगा। आपने दो डाला था, अब एक ही बार प्रिंट हो रहा है, जबकि ये लिस्ट में ऐसा नहीं होता। लिस्ट में आप जो चीज़ जितने बार डालो रख लेगा। तो जब आपका जरूरत, Python क्या है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या है, आप अपने जरूरत की चीज़ों को सॉल्व कर सके प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की मदद से, ठीक है। तो जब आपका जरूरत होगा कि मल्टीपल डेटा टाइप आए, एक से ज़्यादा रिपीट भी हो सकता है, फाइव सिक्स ऐसा कुछ, जैसे आप रिपीट कर लो, जैसे नेम लेना हो किसी का तो नेम तो रिपीट भी हो सकता है ना। तो जब आप आपका ज़रूरत, आपकी रिक्वायरमेंट ऐसा कुछ हो तो आप लिस्ट का इस्तेमाल करोगे। आपका ज़रूरत ऐसा हो कि ज़रूरत रिपीट भी हो लेकिन आ, वो क्या हो, सिक्योर हो, अपडेट वगैरह नहीं कर सके तो आप टपल का इस्तेमाल कर लो। जब आपका ज़रूरत ऐसी वैल्यू को लेने का हो जो आप रिपीट ना कर सके, ठीक है, जिसको आप रिपीट नहीं कर सके, जितना आपको लेना है आप एक बार में एक ही वैल्यू आएगी, चाहे आप किसी तरह की वैल्यू इस्तेमाल करें। अगर इसके अंदर देखो 99 डाला है ना मैंने, ये देखो आप हाई है, मैं क्या करता हूँ हाई को एक बार और लिखता हूँ इसके अंदर, ठीक है। ये देखो मैंने दो बार हाई लिखा और इंटर कर दिया, एस को प्रिंट करो, ये देखो हाई एक ही बार प्रिंट हुआ जबकि हमने दो बार डाला था। इसी चीज़ को अगर आप लिस्ट में करना चाहो तो लिस्ट में रख लेगा ये, क्योंकि लिस्ट के अंदर फर्क नहीं पड़ता एक चीज़ कितने बार है, ठीक है। तो देखो एस प्रिंट करो, एस के अंदर हाई दो बार आया, एक यहाँ भी हाई आया जैसा कि हमने दिया था, एक यहाँ भी हाई आया जैसा कि हमने फिर से दिया, ठीक है। लिस्ट और set में यही अंतर है, ठीक है। अब set के अंदर set आपने देखा कि कैसे क्या करते हैं, तो set के भी कुछ ऑपरेशंस होते हैं, वो चीज़ आप हमेशा याद रखना, ठीक है। मैं आपका वैसे एक दूंगा, एक मेरे पास सिनॉप्सिस है, मेरा एक पीडीएफ टाइप का है, वो दूंगा जिसमें सारे डेटा टाइप लिखे हुए एक साथ, और आप एक बार देखोगे ना आपका सारा डेटा टाइप एक साथ याद आ जाएगा। आप है ना जैसे set मैं बना रहा हूँ, जैसे one two three four five, ठीक है, चलो सिक्स डाल दिया और एक बार फिर से सिक्स डाल दिया, जैसे इंटर किया सिक्स एक बार हट गया, क्योंकि एक बार में एक ही वैल्यू आ सकती है एक जैसा, सिक्स दोबारा नहीं आएगा, सेवन एट आएगा लेकिन सिक्स दो, दो बार नहीं आ सकता, कोई वैल्यू दो बार नहीं आ सकता। इसको ना आप इटरेट नहीं कर सकते, मतलब आप इस जैसे इंडेक्स नहीं होता इसमें, जैसे आप जीरो लेवल की वैल्यू चाहोगे ये आप नहीं पा सकते, जैसे आप लिस्ट में निकाल लेते थे ना तो वो आप नहीं कर सकते इसमें। मैं रीजन आप लोगों के मन में होगा कि रीजन क्या है, जैसे ये एस नाम का वेरिएबल था, ठीक है, set टाइप का, और आप चाहते हो कि जैसे दूसरे नंबर पे क्या वो निकालना चाहें तो वो नहीं निकाल सकते। What is the reason behind that? इसके पीछे का रीजन ये है कि आ, क्या होता है ना, आप कई बार बहुत सारी वैल्यू को डाल देते हो इसके अंदर जो रिपीटेबल होता है, ठीक है। आप अगर इसके अंदर ऐसा वैल्यू डाल दिए, सिक्स है, सिक्स है, तीन बार डाल दिए, ऐसा ऐसा चार बार एट आ गया, तो ये कैसे आप बोलोगे कि आप बताओ छठे नंबर पे कौन सी वैल्यू है? बताओ छठे नंबर पर सिक्स है, सातवें नंबर पर क्या है सिक्स है, आठवें नंबर पर क्या है सिक्स है, फिर नौवें नंबर पर क्या है सिक्स है। तो ये तो इसके लिए दिक्कत है भैया ये तो set है पर ये छठे पे भी सिक्स है, सातवें पे भी सिक्स है, आठवें पे भी है, ये तो गलत है ना, इसलिए इसमें से हटा दिया गया कि आप इंडेक्सिंग नहीं कर सकते। देखो मैंने एक में कितनी वैल्यू डाला था, one two three four five six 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 six, देखो सिक्स, इतने सारे सिक्स में से एक ही सिक्स इसने लिया, इतने सारे एट में से एक ही एट इसने लिया, सेवन तो एक ही था, ठीक है। आप इस तरह से कर सकते हो, लेकिन आप ऐड कर सकते हो, ठीक है। किसी ने कुछ लिखा? हाँ ठीक है, आप इसमें लेकिन ऐड कर सकते हो। जैसे आपने देखा एस के अंदर one two three four five six seven eight है, आप इसमें अगर कुछ नया वैल्यू डालना चाहते हो, ठीक है, तो आप उसमें अपेंड नहीं करोगे, अपेंड लिस्ट में होता था, इसमें आप ऐड होता है, क्या होता है ऐड, ठीक है। और आपने कुछ डालना, जैसे एट तक आपने बनाया था, आपने थर्टीन डालने हैं, ठीक है, तो ऐड के मदद से करोगे। अब एस को प्रिंट करो तो थर्टीन आ गया, ऐड की मदद से करोगे, अपेंड नहीं होता है। set के अंदर क्या होता है ऐड होता है, उसमें जोड़ते हो आप वैल्यू को। अगर मान लो तो फिर कोई set है आपके पास, मान लेते हैं आ, ये set है, इसके अंदर कोई आ, ऐसे वैल्यू है, स्ट्रिंग भी डाल दो आप, ठीक है। अब एस को प्रिंट करो तो ये स्ट्रिंग भी आ गई। अब उसमें से एक और नया स्ट्रिंग को ऐड करना हो तो ऐड की मदद से करेंगे। कोई वैल्यू कैसे जोड़ते हैं set के अंदर, ऐड की मदद से। मान लेते हैं इसके अंदर डाला हेलो, ठीक है, तो देखो ऐड हो गया, हेलो ऐड हो गया। अब इसमें से रिमूव करने हैं, जैसे उसमें देखा था ना रिमूव फंक्शन, रिमूव करते थे तो उसमें आप रिमूव कर सकते हो, ठीक है, रिमूव कर सकते हो। जैसे किसको रिमूव करना है, मान लेते हैं एट को रिमूव करना है, अब देखो एट हट गया। मान लेते हैं ये हाई को रिमूव करना है, तो एस डॉट रिमूव हाई, अब एस को प्रिंट करो, तो एस में से ये जो हाई था ये रिमूव हो चुका है। तो एड फंक्शन, रिमूव फंक्शन, ये सब काम करते हैं। आई होप आपको समझ में आया। फिर से अगर एस देख लो, यहाँ पे हाई प्रिंट हो गया, हेलो हो गया, समझ में आया यहाँ तक? कोई डाउट कर रहे हो आप लोग साथ साथ? कोई डाउट यहाँ तक किसी को समझने में set क्या होता है, what is the difference between set, list, type, ये सब?
एक साथ।
ऐड कर सकते हैं या
ये वाली कह रहे हो आप, एरर दे रहा है, ठीक है। ये set है ना, set के अंदर आप इस टाइप की वैल्यू को नहीं रख सकते, ठीक है। लिस्ट set के अंदर लिस्ट नहीं आता, ठीक है, क्योंकि set में ना एक वैल्यू एक ही बार आता है, ठीक है। और कौन सी बोल रहे हो,
वहाँ पे
ये वाली set के अंदर एक और set, ये इसमें सपोर्ट नहीं करता शायद, मुझे लगता है, लेकिन करना चाहिए था
ऐड कर सकते हैं।
आई थिंक। ऐसा कह रहे हो आप, नहीं लेगा ना वो। एड फंक्शन जो है ना वो एग्जैक्टली एक ही आर्गुमेंट एक बार में लेता है, ठीक है। तो क्योंकि set में ना मल्टीपल को सपोर्ट नहीं करता है, set क्या है ना मल्टीपल को सपोर्ट नहीं करता है। ये आपको समझ में आया क्या ना? एग्जैक्टली, क्योंकि आ, क्या होता है ना, एक सेकेंड, हाँ तो ये कह रहा था कि जैसे आप set में set में आप दे दोगे कभी कभी कि मल्टीपल इन द सेंस कि आप मान लेते हैं रिपीटेबल वैल्यू दे दोगे, ठीक है। तो set में आप कभी कभी रिपीटेबल वैल्यू देते हो तो set को हटाना भी पड़ता है, ठीक है। तो इस वजह से set मल्टीपल वैल्यू को स्टोर नहीं करता है। लेकिन आप ऐड फंक्शन की वजह से लूप वूप अगर लगा दोगे तो आप तो कर ही सकते हो ना, बार बार ऐड का फंक्शन चला दो तो इस वजह से वो कर लेगा। आ, लेकिन हाँ एक बात और उसमें होता है, आ, ये होता अपडेट भी होता है शायद, दिखाता हूँ अपडेट कैसे होता है। जैसे एस डॉट अपडेट और अपडेट के अंदर डालूँ टू कॉमा थ्री, ये देखो आप कुछ नया डालते हैं ना, ये देखो वो क्या किया उसने। आ, <clears throat> हाँ अगर आपको मल्टीपल डालने हो ना तो अपडेट फंक्शन का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है, याद रहेगा आपको। हाँ मल्टीपल फंक्शन, मल्टीपल चीज को डालने हो तो अपडेट, रिमूव तो आप एक बार में एक ही क्यों कर सकते हो। जैसे मान लो आपके अंदर बहुत सारी निगेटिविटी है किसी इंसान के अंदर, आ, ये गंदी आदतें हैं बहुत सारा, शराब ये वो बहुत सारे, तो वो इंसान एक बार में एक ही रिमूव निगेटिविटी को रिमूव कर सकता है, राइट। तो इसको आप लाइफ से रिलेट कर लो थोड़ी सी। तो रिमूव फंक्शन इसलिए एक ही को रिमूव करता है कि आप एक बार में एक से अधिक को रिमूव नहीं कर सकते, ठीक है, एक एक करके बारी बारी से। अपडेट में आप कर सकते हो, जैसे अपडेट फंक्शन set के अंदर काम करता है और किसी के अंदर नहीं, और भी बहुत चीजों के अंदर काम करता है, लेकिन set के अंदर काम करता है।
हाँ एग्जैक्टली, एक्सटेंड और अपेंड सिर्फ लिस्ट में काम करता है, और एड और अपडेट सिर्फ और सिर्फ set में काम करता है। जैसे आप, आपका एक set है, आ, ये set है, आप चाहते हो कि set के अंदर जैसे आप आ, कुछ और डाल दो, आ, कुछ और इन द सेंस कि one two three four five six seven है, आप एट से स्टार्ट कर दो, eight comma nine comma ten, ठीक है, ऐसा कुछ वैल्यू स्टार्ट कर दो और क्लोज कर दो। अब एस को डालो तो देखो सेवन तक था, एट नाइन आ गया इसमें और टेन यहाँ आ गया, ठीक है। ये आस्की वैल्यू पे डिपेंड करता है कि एच आई का जो आस्की वैल्यू है वो कम होता है, हेलो का उससे ज़्यादा होता है और टेन उससे ज़्यादा हो गया, ठीक है। हाँ ऐसे एग्जैक्टली आप बना सकते हो। अच्छा लिस्ट को कैसे बनाते थे, क्योंकि आप अपेंड फंक्शन इस्तेमाल करते थे, राइट। तो यहाँ आपके लिए एक ऐड फंक्शन है, आप ऐड की मदद से कर सकते हो। जैसे फॉर, जैसे आप पहले एक set बनाओ, set बनाने के लिए क्या करते हैं, ये इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। फॉर आई इन लगा दो range, ठीक है, वन से टेन तक का range ले लो और एस डॉट एड आई। अच्छा ये बाय डिफॉल्ट डिक्ट डिक्ट बन गया। तो आप इसके अंदर पहले से ना, हाँ मैंने एक चीज बताया था कि set के अंदर ना कुछ ना कुछ वैल्यू होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कुछ ना जीरो भी डालना पड़ेगा तभी ये set कहलाएगा, ठीक है। set कभी भी अकेला नहीं रहता, ये नल set हो जाता है। Python नल set को सपोर्ट नहीं करता है, ठीक है। उसके अंदर कुछ ना कुछ वैल्यू होनी चाहिए, जैसे आप जीरो लगा दो या पहले से वन लगा दो, कुछ भी लगा दो, लेकिन कुछ ना कुछ होना चाहिए। अब आप जब करोगे, ठीक है, अब रन हो गया। आप चाहें तो यहाँ पे प्रिंट कर सकते हो। थोड़ा सा ये सब लॉजिक को याद रखना पड़ेगा, जबकि Python में बहुत वास्ट नहीं करना पड़ता है, पर छोटा छोटा चीज़ है, बस उसको तो याद रखना पड़ेगा। समझ में आया? आप एड फंक्शन की मदद से कर सकते हो या ऐसा भी तो आसान है। जैसे मान लेते हैं एक एस नाम का एक आपने set तैयार किया, उसमें आप वन टू थ्री फोर डाला, ठीक है। ये सब जब आप कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग करोगे, वेबसाइट तैयार करोगे, फ्रेमवर्क पे django पे सीख रहे होंगे, प्रोजेक्ट बनाओगे, ये सब बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। इसलिए आपका बेसिक नहीं नहीं फॉर में अपडेट कैसे यूज करोगे, अपडेट में तो लिस्ट होना चाहिए ना आपके पास। हाँ हाँ हाँ, तो आप ऐड फॉर लूप के थ्रू, क्योंकि आपको बहुत मल्टीपल चीज़ें ऐड करनी है तो आप उसको ऐड कर सकते हो। और आप ऐसे भी कर सकते हो, मान लेते हैं आ, जैसे कि आ, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं <coughs> एक आपने लिस्ट बनाया, लिस्ट में आपने रखा eight comma nine comma ten, ये तो लिस्ट है, ठीक है। अब आपको पता है कि एस जो है ये क्या है, set है, और set के अंदर अगर आपको ये लिस्ट को डालना है तो अपडेट फंक्शन लगाते हैं। अपडेट फंक्शन कौन सी वैल्यू सपोर्ट करती है, लिस्ट। और ये एक क्या है, एक लिस्ट है। तो अगर हम यहाँ पे मैनुअली ऐसे लिस्ट डालते थे, ऐसे नहीं डाल के उसकी वैल्यू डाल दें, मतलब ए के अंदर क्या है, लिस्ट ही है ना, तो हम इसको क्या करते हैं, एस के अंदर डाल देते हैं और ये रन कर जाएगा। और एस के अंदर क्या आएगा, पहले से क्या था वन टू थ्री फोर, अब क्या आएगा एट नाइन टेन भी आ गया।
तो क्योंकि ये लिस्ट को सपोर्ट करती है, देखो आपको मैंने सब कुछ समझा दिया है, आप प्रैक्टिस करना पड़ेगा आपको, ठीक है। आप ऐसी ऐसी छोटी छोटी चीजें प्रैक्टिस करते रहोगे तभी जाके क्लियर होगी, ठीक है। आप देखो लॉजिक कैसे डेवलप होता है पता है, जब खुद से आप कुछ ना कुछ करते रहोगे ना, आप सोचोगे चलो एक इवन नंबर का वो लिस्ट बनाते हैं, फिर आप सोचोगे चलो एक इवन नंबर का set बनाते हैं, आपको फॉर लूप पता चल गया तो आप इवन नंबर का set बनाते हैं, चलो ऑड नंबर का set बनाते हैं, प्राइम नंबर कैसे प्रिंट कर सकते हैं वो बनाते हैं। फॉर लूप आप थोड़ा थोड़ा फॉर लूप, क्योंकि आपको पता चल गया फॉर लूप कैसे इस्तेमाल करते हैं, बाकी फॉर लूप जब पढ़ाऊंगा तो और भी अच्छे से फॉर लूप को समझाऊंगा। यहाँ तक किसी को कोई डाउट है? प्रैक्टिकल कर लोगे आप लोग? तो कल करना क्या है, आज किसी को भूलना नहीं चाहिए। देखो कल क्या क्या करना है, आप एक लिस्ट तैयार करना, किसकी, इवन नंबर की। इसके अंदर कहाँ से होगा, एक से लेकर के एक सौ तक का इवन होगा। सेम टू सेम एक लिस्ट तैयार करना ओड का। देखो मैं चाहता हूँ कि आप लोग अच्छे से ये सब चीज़ सीख लें, राइट। आप एकदम से मैं फॉर लूप इफ एल्स नहीं पढ़ा रहा हूँ तो कि आप मतलब इधर से सीखें इधर से निकल जाए दिमाग से, ठीक है। मैं इसलिए स्टार्ट जहाँ से किया था ना, Python के खानदान से स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। तो वन से इवन नंबर प्रिंट करना कहाँ से, जीरो से, और ओड नंबर कहाँ से प्रिंट करना, वन से एक सौ एक तक, ठीक है। ये लिस्ट तैयार कर रहे हो आप। उसके बाद आप टपल बनाना, टपल उसमें क्या होना चाहिए, उसमें भी इवन होना चाहिए। इवन नाम का एक टपल बनाना जहाँ जीरो से हंड्रेड, लॉजिक लगाना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है। फिर एक बनाना आप टपल किसकी, ओड, कहाँ से कहाँ तक, वन से वन जीरो वन तक का ओड होना चाहिए, ठीक है। आप एक फिर तैयार करना आ, set, set उसमें इवन होना चाहिए जीरो से लेकर सौ तक। फिर एक set तैयार करना, जैसे ज़्यादा नहीं, दो दो लाइन का कोड है, आप समझ रहे हो, वन से वन जीरो वन तक, ठीक है। देखो मैं एक ही बता देता हूँ कैसे करोगे आप, जैसे लिस्ट तैयार करोगे, चलो लिस्ट तो फिर भी आसान है कि आप अपेंड फंक्शन की मदद से ऐड करते जाओगे। टपल में क्या करोगे, पहले आप एक लिस्ट तैयार करोगे, टपल में क्या करोगे, लिस्ट तैयार करोगे, उस लिस्ट को सेम यही चीज लिस्ट में लगाओगे, तो यही फंक्शन जो यहाँ पे तैयार करोगे ना वही टपल के लिए भी तैयार करोगे, लेकिन बाद में उसको क्या करोगे, टपल में कन्वर्ट कर दोगे, ठीक है। हाँ, ये पहले आप एक टपल बनाओगे, फिर टपल को लिस्ट में कन्वर्ट करोगे, फिर लिस्ट में यही फंक्शन अप्लाई करोगे, जैसे ये, ये जो यहाँ पे करते थे ना वही करोगे लिस्ट के लिए।
ये काम कर सकते हैं ना एक लिस्ट बना लेंगे उसी में टपल बना देंगे और उसी में set बना के एक बार लिस्ट बना के प्रिंट कर देंगे एक बार टपल बना के।
हाँ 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 कर सकते हो आप, क्यों नहीं कर सकते। फिर आप set में भी वैसे ही चलाना है, लेकिन set में क्या वो आप कर सकते हो, कन्वर्ट नहीं करना आपको, आपको बार बार लूप चलाना है, बार बार आपको कोडिंग करना है। ऐसा नहीं कि मैंने लिस्ट में बना दिया उसी को टपल में कन्वर्ट कर दिया, उसी में set में कन्वर्ट कर दिया, नहीं। यहाँ पे आप एड मेथड का इस्तेमाल करोगे, ठीक है। यहाँ पर आप लिस्ट में कन्वर्ट करोगे।
यहाँ लिस्ट में हाँ वो लॉजिक के लिए सही है, वो लॉजिक के लिए सही है। आप अपेंड फंक्शन लगाओगे यहाँ पे, समझ में आया? यहाँ पे अपेंड फंक्शन लगाओगे, यहाँ लिस्ट में कन्वर्ट करोगे और यहाँ पे एड फंक्शन लगाओगे। कि किसी को कोई डाउट है? अब देखो ये आपका होमवर्क है तो मैं सेव कर देता हूँ, कल जैसे ये खोलूंगा मुझे ये दिख जाएगा, ठीक है। तो आप लोग भूल भी जाओगे, मैं तो नहीं भूल पाऊंगा।